Welcome to SSC maker. आज है उनतीस मार्च 2021 और 29 मार्च से Current Affairs के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इम्पोर्टेंट फैक्ट भी मैं आप लोग को बताऊंगी। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। लास्ट में मैं क्वेश्चन भी पूछूंगी जिसका आंसर आप लोग को कहाँ पर, जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिखना है। I hope सभी करेक्ट आंसर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैं आप लोग को एक चीज़ और बता दूं कि भाई जैसा कि आप सभी को पता है आज क्या है, आज हैप्पी होली है। तो wish you a very happy Holi to all of you guys हैं और बहुत अच्छे तरीके से अपनी होली मनाइएगा, बहुत सेफ्टी तरीके से मनाइएगा बिकॉज कोरोना की सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही है, आप सभी को पता है, ठीक है। तो हर तरह से सेफ्टी के प्रिकॉशंस वगैरह सारी चीज़ें अच्छे से प्रिकॉशन लेकर ही पूरी होली सेलिब्रेट कीजिएगा, ठीक है। तो आई होप सब लोग अच्छे तरीके से अपनी होली को एंजॉय करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो के साथ। सबसे पहले मैं आप लोग को एक चीज़ और बता दूं कि भाई जैसा कि आप सभी को यह भी पता है कि हमारी पूरी टीम ने एक स्पेशल E-book को लॉन्च किया जिसमें 1500 से ज़्यादा क्वेश्चंस का कंपाइलेशन है, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पर बात करें साइंस की तो साइंस के इसमें 20 सेट हैं। जनरल अवेयरनेस की अगर हम लोग बात करें तो जनरल अवेयरनेस के भी 20 सेट है। जीएस वन लाइनर की बात करें तो जीएस वन लाइनर के कितने हैं, 25 सेट है। मैथ्स और रीजनिंग की बात करें तो मैथ्स और रीजनिंग के 100 और 110 मोस्ट इंपॉर्टेंट, साथ में मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस का इसमें कंपाइलेशन दिया हुआ है, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाला है। तो आई होप सब लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा परचेज करने का ट्राई करेंगे। चलिए देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, किस राज्य ने राज्य की पहली नेचर सफारी बनाने की घोषणा करी? तो भाई आपको अगर करेक्ट आंसर मैं बता दूं तो क्या है, बिहार। जी हाँ, बिहार इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं बिहार के मुख्यमंत्री कौन है, नीतीश कुमार जी हैं। उन्होंने राजगीर में नेचर सफारी शुरू करने की घोषणा करी, ठीक है। यह राज्य की पहली नेचर सफारी होगी, इसे आम जनता के लिए समर्पित किए, किया जाएगा। तो बहुत अच्छी बात है, आम जनता के लिए एक नेचर सफारी बनाई जा रही है, कहाँ पर, बिहार में। तो ये आपको पता होना चाहिए, जो लोग बिहार के हैं वो अच्छे से यहाँ पर घूम भी सकते हैं। चलिए अगर मैं आप लोग को बताऊं, इसमें प्राकृतिक वातावरण में ग्लास स्काई वॉक के साथ में कई गतिविधियां, मतलब बहुत सारी और एक्टिविटीज़ भी हैं, ठीक है। और यह देश का पहला वर-, बहुचर्चित ग्लास स्काई वॉक होगा। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। लेकिन उससे पहले आज के वीडियो के लाइक के टारगेट की हम लोग अगर बात करें तो आज के वीडियो के लाइक का टारगेट क्या है, आज के वीडियो के लाइक का टारगेट है 2500 प्लस लाइक्स। आई होप ये टारगेट सभी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव करेंगे। तो भाई आज तो होली है, ठीक है, तो आज तो कर ही दीजिए। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। स्टैटिक क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन मैं बताऊं तो स्वास्थ्य भारतीय संविधान में किस सूची का विषय है?
पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो अगर हम लोग यहाँ पर बात करें, वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह हैं। उन्होंने स्वास्थ्य को राज्य सूची से समवर्ती सूची में रखने की सलाह दी है, ठीक है। तो अगर हम लोग बताएं अभी फिलहाल, तो ये कहाँ का है? अभी फिलहाल है ये राज्य सूची का विषय। अगर यहाँ पर बात चल रही है भाई, पार्लियामेंट में डिस्कशन होता रहता है, ठीक है, कभी किसी चीज़ को लेकर डिस्कशन होता है तो कभी किसी चीज़ को लेकर डिस्कशन होता है। तो जो वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं कौन है? एन के सिंह जी हैं। उन्होंने स्वास्थ्य जो एक टॉपिक है, जो एक सब्जेक्ट है, जो एक विषय है, ठीक है, उसको राज्य सूची से ट्रांसफर करने को बोला है समवर्ती सूची में। अब देखिए कि भाई ये अपनाया जाएगा या नहीं अपनाया जाएगा। चलिए, तो इस बारे में क्वेश्चन बन सकता है। और अगर मैं आप लोग को बता दूं, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची में, सातवीं अनुसूची में इन तीन सूचियों का प्रावधान दिया हुआ है, ठीक है। और इन तीन सूचियों में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूचियां शामिल हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? राज्य। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। अगला प्रश्न क्या कहता है, किस देश के राष्ट्रपति ने अप्रैल 2021 में virtual leaders summit on climate की मेजबानी की बात कही? तो भाई अगर मैं आपको करेक्ट आंसर बताऊं तो क्या है? संयुक्त राज्य अमेरिका। चलिए अब इस क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है? जो बिडेन हैं। उन्होंने अप्रैल 2021 में virtual leaders summit online climate की मेजबानी करने की बात कही। चलिए बहुत अच्छी बात है। अगर हम लोग देखें तो उन्होंने इस समिट में भारतीय प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र मोदी जी हैं। उनके साथ में 40 देशों के राष्ट्रीय प्रमुखों को भी इनवाइट कर दिया। चलिए, United Nations climate change conference को नवंबर में ग्लासगो में आयोजित किया जाएगा, तो ये आपको पता होना चाहिए। दो अन्य आमंत्रित दक्षिण एशियाई देशों में कौन-कौन से शामिल हैं? भूटान, ठीक है, साथ में बांग्लादेश। तो भूटान और बांग्लादेश को भी इनवाइट कर दिया है, ठीक है। अगर मैं आप लोग को बताऊं कि भाई जलवायु परिवर्तन को लेकर बांग्लादेश उच्च जोखिम वाला भी देश माना जाता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर है डी। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। अगला प्रश्न क्या कहता है, हाल ही में इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो भाई अगर मैं करेक्ट आंसर बताऊं कहाँ पर किया गया? नई दिल्ली में। जी हाँ, न्यू दिल्ली में इसका उद्घाटन कर दिया। अगर आप लोग न्यू दिल्ली में रहते हैं तो भाई जाके देख लेना, ठीक है। चलिए, भारत के पहले इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन 26 मार्च को नई दिल्ली में कर दिया, ठीक है। पार्क का उद्घाटन कोरिया गणराज्य के रक्षा मंत्री कौन? सुकवुक और भारतीय रक्षा मंत्री कौन? ये तो आपको पता ही होगा कौन है, कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ठीक है। भारतीय रक्षा मंत्री के द्वारा किया गया। साथ में इस पार्क को 1950 से लेकर उन्नीस में कोरियाई युद्ध में भारत के योगदान के स्मारक के तौर पर स्थापित किया जाएगा, किया गया है मतलब, ठीक है। और अगर मैं आप लोग को बताऊं, इस युद्ध में 21 देशों ने पार्टिसिपेट किया था और इस पार्क में जनरल के एस थिमैया की प्रतिमा भी स्थापित की गई है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? नई दिल्ली। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। अगला प्रश्न क्या कहता है? स्पोर्ट्स से रिलेटेड प्रश्न है, क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। नई दिल्ली में आयोजित I S S F विश्व कप की 50 मीटर राइफल तीन पोजीशन पुरुष टीम स्पर्धा में भारत ने कौन सा पदक जीता? तो भाई कौन सा पदक जीता? अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्वर्ण पदक। जी हाँ, गोल्ड मेडल जीत लिया। अगर मैं आप लोग को बताऊं क्या, नई दिल्ली में ये आयोजित हुआ था, ठीक है। और इस प्रतियोगिता में नीरज कुमार, स्वप्निल कुसाले और चैन सिंह की जो तिकड़ी है, ठीक है, इसने भी पार्टिसिपेट किया था। और इसमें भारत ने यूएसए को फाइनल में सैंतालीस पच्चीस के रन से हरा दिया। तो ये आपको याद रखना है, भारत ने यूएसए को फाइनल में हरा दिया था फाइनली। चलिए अगर मैं आप लोग को बताऊं, इसके अलावा संजीव राजपूत और तेजस्विनी सावंत की जोड़ी ने भी 50 मीटर राइफल तीन पोजीशन मिश्रित टीम स्पर्धा में भारत को स्वर्ण पदक दिलाया। चलिए बहुत अच्छी बात है। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। अगला प्रश्न क्या कहता है? आर्ट एंड कल्चर और टेम्पल से रिलेटेड है। अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन की तो क्वेश्चन कहता है जो, जो जेशोरेश्वरी काली शक्तिपीठ किस देश में स्थित है? तो अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कहाँ पर है ये, ये है कहाँ पर? बांग्लादेश में। आपको मैंने बताया था कि भाई बांग्लादेश में मोदी जी दो दिन की यात्रा पर गए हैं, ठीक है, जहां पर उन्होंने इस वाले मंदिर के दर्शन किए। मंदिर का नाम क्या है? जेशोरेश्वरी काली शक्तिपीठ मंदिर। चलिए ठीक है, ये प्रसिद्ध मंदिर है, हिंदुओं का मंदिर है, नाम से भी आपको पता चल रहा होगा। और इस मंदिर को पौराणिक परंपरा के अनुसार इक्यावन शक्तिपीठों में से एक माना जाता है, ठीक है। बहुत अच्छी बात है। आप लोगों को लोकेशन याद रखनी है कहाँ पर, जहाँ जहाँ पर भी हमारे पीएम, हमारे प्रेसिडेंट या फिर हमारे कंट्री का बहुत बड़ा मतलब लीडर या कोई भी डेलीगेट किसी भी कंट्री में जाता है, ठीक है, तो उस कंट्री से रिलेटेड चीज़ें आपको याद रखनी है, क्योंकि एसएससी के फेवरेट टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस पूछने के बहुत ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं वन डे एग्जाम्स में। चलिए अगर मैं आप लोग को बता दूं, जेशोरेश्वरी का जो अर्थ है वो क्या है? जेशोर की देवी, मतलब गॉडेस ऑफ जेशोर। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। अगला प्रश्न क्या कहता है? राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के तहत, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के तहत कितने शहरों में समयबद्ध तरीके से, कितने शहरों में समयबद्ध तरीके से कार्यों के निष्पादन के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए? तो भाई अगर हम लोग यहाँ पर बात करें इसके बारे में, इसके करेक्ट आंसर की अगर हम लोग सबसे पहले बात करें तो क्या है इसका करेक्ट आंसर है एक सौ बत्तीस, वन थर्टी टू। अब इसके बारे में बात करते हैं, क्या कहता है ये जो समझौते हैं, ये समझौते राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्डों के साथ में, शहरी स्थानीय निकायों के साथ में और प्रतिष्ठित संस्थानों द्वारा किए गए हैं, ठीक है। और यह कार्य केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? श्री प्रकाश जावड़ेकर जी हैं, उनकी इस उपस्थिति में यह संपन्न हुआ। चलिए अगर हम लोग बात करें इसके द्वारा स्वच्छ भारत स्वच्छ वायु के विजन पर भी जोर देने की बात कही, तो आपको ये भी पता होना चाहिए क्या स्वच्छ भारत और स्वच्छ वायु के विजन पर जोर देने की बात किस कार्यक्रम में कही गई? तो भाई राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम में कही गई। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। अगला प्रश्न क्या कहता है, किस राज्य ने शहरी गरीबों के लिए किफ़ायती किराए के आवास की योजना शुरू कर दी? तो भाई अगर हम लोग यहाँ पर बात करें करेक्ट आंसर की, करेक्ट आंसर क्या है? जी हाँ, हमारा अपना यूपी, ठीक है। अगर हम लोग, मैं आपको बता दूं, यूपी राज्य सरकार ने शहरी गरीबों के लिए किफ़ायती किराए के आवास की एक योजना को शुरू करने की बात कही है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। चलिए, affordable rental housing and complex ये इसका नाम होगा, ठीक है। इस योजना के तहत शहरी प्रवासी गरीब मजदूरों, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, कम आय वर्ग जिनमें कारखाना श्रमिक, शैक्षणिक संस्थान और छात्र इसके लाभार्थी भी होंगे। तो भाई स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट चीज़ है और बहुत ज़्यादा यूज़फुल चीज़ है, नेसेसरी भी है, इस it's a kind of necessity, right. तो इसको ये बहुत ज़्यादा नेसेसिटी भी है। क्यों नेसेसिटी है भाई? अगर कोई स्टूडेंट है, ठीक है, स्टूडेंट को कहीं पर भी मतलब यूपी में कहीं पर भी आ, ये रेंट पर रूम लेना है, रेंट पर कोई भी चीज़ लेनी है अपनी पढ़ाई से रिलेटेड चीज़ करने के लिए, काम करने के लिए, ठीक है, तो उसके लिए सीरियसली बहुत अच्छी स्कीम है। इसको ज़रूर से ज़रूर आप लोग इसके बारे में अच्छे से देखिएगा। जब ये पूरी तरह से लॉन्च हो जाएगी तो भी मैं आपको बता दूंगी। जिसको भी फ़ायदा उठाना है वो डेफिनेटली फ़ायदा उठाए। चलिए, तो अगर मैं इसके बारे में और आपको बताऊं तो इस योजना को दो मॉडल के तहत लागू किया जाएगा, ठीक है। मॉडल एक में एक समझौते के माध्यम से केंद्रीय राज्य सरकार द्वारा वित्त पोषित खाली मकानों को ए आर एच सी में परिवर्तित करना शामिल है। और अगर हम लोग बात करें दूसरे मॉडल की, तो दूसरे मॉडल के तहत ए आर एच सी का निर्माण, साथ में संचालन और रख रखाव सार्वजनिक निजी संस्थाओं द्वारा उपलब्ध खाली भूमि पर भी किया जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? जी हाँ, हमारा अपना यूपी। चलिए, अगर हम लोग क्विक रिवीजन की बात करें कल के वीडियो की, कल के क्विक रिवीजन की बात करते हैं। अट्ठाईसवें हुनर हाट का आयोजन पणजी में किया जा रहा है, बहुत अच्छी बात है। कान्हा टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है? कान्हा टाइगर रिजर्व है एमपी में स्थित। और एक और हमने बात करी थी नेशनल पार्क की, कौन सा? सतकोसिया। तो सतकोसिया कहाँ पर है आप लोग को ये बताना है कमेंट बॉक्स में। चलिए, भारत के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन है? वे के विजय राघवन जी हैं। UIDAI का मुख्य अधिकारी सौरभ गर्ग को नियुक्त किया गया है। ठीक है, खबरों में रहा उवालवाड़ा नरसिम्हा रेड्डी एयरपोर्ट कहाँ पर? आंध्रा में स्थित है। चलिए, आई होप सब लोग को याद हो गया होगा। अगर हम लोग बात करें कल के प्रश्न की, तो कल का प्रश्न था किस वरिष्ठ साहित्यकार को के के बिरला फाउंडेशन नई दिल्ली की तरफ से व्यास सम्मान से नवाजा जाएगा, नवाजा गया? तो इसका करेक्ट आंसर है शरद पगारे। बहुत सारे बच्चों ने करेक्ट आंसर लिखा था, मैं उन सभी का थैंक्स करना चाहती हूँ और उम्मीद करती हूँ भैया आज भी करेक्ट आंसर लिखेंगे आप लोग। अगर हम लोग बात करें आज के प्रश्न की, तो आज का प्रश्न क्या कहता है, हाल ही में यूपी कैबिनेट ने कहाँ पुलिस कमिश्नरी सिस्टम लागू करने का फैसला किया? तो भाई ये चार ऑप्शन है, इनमें से एक ऑप्शन करेक्ट है। आई होप सभी करेक्ट आंसर लिखेंगे। और हाँ, वीडियो का लाइक का टारगेट बिल्कुल भी भूलना मत, अचीव करना। आज तो होली है भाई, आज तो कर दो, ठीक है। 2500 प्लस लाइक्स है का टारगेट है। आई होप ये टारगेट सभी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव करने का ट्राई करेंगे। और हाँ, अगर आप लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया तो भाई वेट मत करो, जल्दी से जल्दी शेयर कर दो, ठीक है। बहुत छोटा सा वीडियो होता है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब लोगों को फ़ायदा मिलेगा। और हाँ, अच्छे से होली मनाइएगा, अच्छे से सेलिब्रेट कीजिएगा, ठीक है, बिल्कुल सेफ तरीके से, बहुत सारे प्रिकॉशंस के साथ अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching this video, have a good day, bye bye and take care.